ब्रह्म मुहूर्त ध्यान उपरांत सत्संग आदिगुरु शंकराचार्य जी द्वारा रचित आत्मबोध श्लोक नंबर पैंसठ, सिक्सटी फाइव। कल एक त्रुटि हुई थी, एक साधक ने मुझे स्मरण कराया, बोलने में मुझसे त्रुटि हुई। अदव्यम शब्द को मैंने अदावयम संभवतः बोल दिया होगा, जिसमें अ द के नीचे व, वो लिखा हुआ आता नहीं इसमें, चूंकि टूट जाता है शब्द यहाँ आने के बाद, तो वो अदव्यम है। अगर गलती से मैंने अदावयम बोला तो उसका त्रुटि संशोधन मैंने आज कर दिया। आज का श्लोक, सर्वगम सच्चिदानंदम ज्ञान चक्षु निरीक्षते अज्ञान चक्षु न ईक्षते भासवंतम भानुम अंधवत। मनुष्य में, इसे मैं कुछ अपने स्वरूप में कहना चाहूंगा। मनुष्य में जब तक, श्लोक पर पुनः आएंगे, मनुष्य में जब तक पवित्रता के द्वारा एक जागृति नहीं होती, पवित्रता तप से आती है, पवित्रता साधना से आती है। पीछे के रहस्य और पीछे के मर्म इस जगत के न समझ में और न अनुभव में आते हैं। पहले कई बार समझ में आते हैं, बाद में अनुभव में आ जाते हैं। कई बार पहले अनुभव, फिर बाद में समझ में आते हैं। बहुत सारे मर्म हैं। सामान्य बुद्धि के लिए बड़ा विचित्र प्रतीत होने वाला यथार्थ कितना नियोजित है, इसका बोध तभी होता है जब बुद्धि पवित्र हो जाती है। वही बुद्धि जब तक कलुषित है, विकृत है, तब तक उसे वो सब कुछ वहां होते हुए भी दिखाई और समझ में नहीं देगा। और वही बुद्धि तप के द्वारा जब पवित्र हो जाती है तो सब कुछ यथावत रहते हुए भी एक नए बोध जागृत होते हैं, नए समझ, नए अनुभव के। कुछ ऐसा जानो कि अज्ञान की छटा जब तक साधक पर है, जीव पर है, ये कहेंगे, तब तक आकाश में सूर्य होते हुए भी एक जैसे किसी के आंखें नहीं हैं और वो सूर्य नहीं देख सकता। सूर्य तो है, प्रचंड सूर्य है। और मैं अगर एक उदाहरण और दूं, आप अपनी हथेलियां ही अपने आंखों के आगे रख लें और सूर्य की ओर मुंह करें तो आपको सूर्य नहीं दिखाई देगा।
हथेलियां हटती हैं, सूर्य दिखाई देता है। कुछ बात इसी प्रकार की है। ज्ञान चक्षु यहां उन्होंने उसी परिष्कृत पवित्र बुद्धि को कहा, अंतःकरण को कहा, और अज्ञान भी उसी अपवित्र बुद्धि को कहा, अर्थात विकृत बुद्धि जो अभी उस सत्य को देख पाने में सक्षम नहीं है। वो सच्चिदानंद का स्वरूप सर्वत्र है, कोई स्थान नहीं जहां वो नहीं हो। जब योगी को वो दृष्टि प्राप्त हो जाती है तो सभी कुछ में उसके दर्शन उसे हो जाते हैं, सभी कुछ में उसे पीछे के मर्म के दर्शन होने लगते हैं। एक प्रसंग बैठता है हर घटना का, एक से दूसरे, दूसरे का तीसरे से, सब कुछ जुड़ जाता है, एंटेंगल। और जब तक ये नई अवस्था आती, अज्ञान से बुद्धि पटी हुई है, तब तक सामने सत्य होते हुए भी नहीं दिखता। उसी प्रकार जैसे सूर्य सामने होते हुए भी आंखों पर हथेलियां रखने से, उन्होंने तो अंधवत कहा, मैं उदाहरण अलग कर रहा हूं थोड़ा सा, कि हथेलियां रखने पर भी जैसे सूर्य नहीं दिखाई देगा, ठीक वैसे ही जब तक बुद्धि परिष्कृत नहीं, पवित्र नहीं। और पवित्रता साधनाओं का सबसे बड़ा काम क्या है? साधक को तप के द्वारा एक ऐसा परिष्कार देना जिससे साधक निश्चित रूप से उस बोध को प्राप्त कर सके जिस बोध का अन्यथा सामने होते हुए उसे संज्ञान में उसके आ नहीं पाता है। ये भाव बहुत गहरा भाव है जो आदि गुरु शंकराचार्य आत्मबोध के माध्यम से कहते हुए आगे बढ़ रहे हैं। और आजकल फेसबुक पे किसी कारण से नहीं आ पा रहा, अब उसको देखेंगे क्या कारण है, तब तक सभी साधक यहीं आ जाया करेंगे। फेसबुक के सभी साधक यहीं यूट्यूब पे भी आ जाएंगे, उनको भी लिख के दे देते हैं। और नाद के विषय में, ओम के गुंजन नाद के विषय में कल कुछ वीडियो संभवतः पब्लिक हो गई हैं जो कुछ साधकों से संवाद के साथ जुड़ी हुई थी। कोई नाद का कार्यक्रम प्रस्तावित नहीं था, पर इतनी सारी मेल आई हैं, इतनी सारी मेल, हमें नहीं बताया, हमने भाग लेना था, इत्यादि इत्यादि।
तो एक बार मन आया कि नाद का कार्यक्रम एक और एक बार फिर से करने की कोशिश की जाए। पिछली बार छः घंटे के लिए किया था अभ्यास, इस बार मन है कि उस छः घंटे को इस बार आठ घंटे के लिए बढ़ाया जाए। तो जिन्हें करने का मन हो, गर्मी के मौसम में तप और भी अच्छा होता है। ऐसा नहीं आप एसी भी, पंखा भी चला सकते हैं। तो मन कल से आया, अन्यथा कोई मन नहीं था, कोई योजना नहीं थी। कल से जब मेल आनी आरंभ हुई तो उसके बाद मन में आया, जब इतनी रुचि है तो क्यों ना एक सत्र इसी का नाद का पुनः लगभग आठ घंटे का कर दिया जाए, छह के बाद अगला पड़ाव आठ का। जिन्हें करना हो वो केवल मेल में लिख दें कि नाद, नाद ही लिख दो बस, तो फिर उसको मेल आएगी, उसकी जो फॉर्मेलिटी इत्यादि होगी वो बता दी जाएगी। खाली नाद लिख देना, हम लोग समझ जाएंगे। ठीक है, ठीक है, आज के लिए इतना ही। ओम ही सत्य है, ओम ही सत्य है, ओम ही सत्य है।